Hi guys, welcome back. तो फाइनली गाइस यार वो वीडियो आ चुका है जिस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अगले महीने के अंदर कौन से कौन से नए smartphones लॉन्च होने वाले हैं। तो गाइस यार जैसा कि आप लोगों को पता है अभी चल रहा है सितंबर का महीना और सितंबर के महीने में काफी क्रेजी क्रेजी smartphones लॉन्च हुए थे। जैसे कि गाइस आईफोन फोर्टीन आया था, उसके बाद में गाइस दुनिया का सबसे पहला स्मार्टफोन आया था जिसके अंदर दो सौ मेगापिक्सल का कैमरा था, वो था मोटोरोला की तरफ से मोटोरोला एस थर्टी प्रो। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपको वीवो ने भी अपना एक बेस्ट सेल्फी कैमरा वाला स्मार्टफोन लॉन्च किया था, Vivo V twenty five pro. Guys उसके बाद में अब आ चुका है october का महीना, मतलब कुछ दिनों के अंदर आने वाला ही है, और उसके अंदर भी आपको काफी ऐसे एक दो स्मार्टफोन है वो काफी क्रेजी होने वाले हैं। और गाइस जैसा कि आप लोगों को पता है अभी चल रहा है अमेज़न और फ्लिपकार्ट की सबसे बड़ी सेल। गाइस अगर आपको मतलब कोई भी सेल के अंदर आइटम खरीदना है या कुछ भी करना है तो गाइस मैंने एक स्मार्टफोन के लिए एक best smartphone camera smartphone under twenty thousand की पूरी सीरीज बना रखी है, उसका लिंक दे देता हूं डिस्क्रिप्शन में, तो वो चेकआउट कर लीजिएगा। या फिर आपको अंडर फिफ्टीन थाउजेंड कोई भी स्मार्टफोन चाहिए उसका भी मैंने वीडियो बना रखा है, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइज यार विदाउट वेस्टिंग अ टाइम अब बात कर लेते हैं अपने अगले महीने के स्मार्टफोन्स की कि कौन से कौन से smartphones लॉन्च होने वाले हैं। बट गाइज यार उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि हम ऐसे अमेजिंग वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो गाइज सबसे पहले बात कर लेते हैं अपने पहले स्मार्टफोन के बारे में। तो गाइस वो है गूगल की तरफ से Google Pixel seven and seven Pro. Guys जी हाँ गाइस, ये smartphones october में लॉन्च होने वाले हैं इंडिया के अंदर भी। बट कुछ महान लोग ऐसे सोच रहे होंगे कि भाई यार ये तो इंडिया के अंदर लॉन्च ही नहीं होते हैं। जी नहीं गाइस, ये इस बार इंडिया के अंदर भी लॉन्च हो रहे हैं। तो गाइस ये दोनों स्मार्टफोन काफी ज्यादा तगड़े होने वाले हैं, क्योंकि गाइस इसकी स्पेसिफिकेशंस की बात कर लेते हैं। तो गाइस जो यहाँ पे आपको गूगल पिक्सल सेवन है उसका जो डिस्प्ले रहने वाला है वो सिक्स पॉइंट टू इंचेस का ओलेड डिस्प्ले रहने वाला है विथ नाइंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में। और यहाँ पे आपको गूगल का ही सॉफ्टवेयर मिल जाता है, टेंसर जी टू वाला प्रोसेसर देखने मिल जाएगा। उसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको पचास मेगापिक्सल का कैमरा और उसके बाद में आपको जो सेकंड कैमरा अभी तक कंफर्म नहीं है, आप स्क्रीन में देख लीजिए, वो ऐसा कैमरा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइस कैमरा वाइज भी इस बार काफी ज्यादा बढ़िया होने वाला है। तो ये था गूगल पिक्सल सेवन। अब बात कर लेते हैं गूगल पिक्सल सेवन प्रो की। तो गाइस इसके अंदर भी आपको जो ज्यादा कुछ चेंज नहीं है, बस कैमरा के अंदर चेंज है और रिफ्रेश रेट यहाँ पे आपको एक सौ बीस हर्ट्ज देखने मिल जाएगी। तो रिफ्रेश रेट यहाँ पे गाइस एक सौ बीस हर्ट्ज देखने मिल जाएगी। और कैमरा की बात करूं तो गाइस यहाँ पे आपको इसके अंदर तीन कैमरा बैक पैनल पे देखने मिल जाएंगे। मेन कैमरा रहने वाला है पचास मेगापिक्सल का और जो सेकंड कैमरा यहाँ पे आपको शायद अट्ठारह मेगापिक्सल का टेलीफोटो और ऐड कर दिया गया है या अड़तालीस मेगापिक्सल का रहने वाला है। जो भी इसके कैमरा रहने वाले हैं आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ज्यादा कुछ चेंज नहीं है, बस इतना कुछ चेंज होने वाला है। और गाइस इसकी जो प्राइस है वो भी काफी कमाल की रहने वाली है। गाइस इसकी जो प्राइस की बात करूं तो गाइस इसकी जो प्राइस है वो अराउंड सत्तर से अस्सी हजार के बीच में होने वाली है इन smartphones की।
और गाइस इसकी लॉन्च डेट की बात करूं तो ये आपको इंडिया के अंदर सिक्स ऑफ october को देखने के लिए मिल जाएंगे। और गाइस उसके बाद में जो अगला फोन है वो है OnePlus Nord three. Guys इसका वेट करते करते अपन को बहुत ज्यादा टाइम हो चुका है। फाइनली गाइस ये स्मार्टफोन october के महीने में लॉन्च होने वाला है। गाइस इस स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशंस की बात करूं तो इसके अंदर आपको डायमेंसिटी एट थाउजेंड वन हंड्रेड देखने को मिल सकता है। तो भाई गेमर्स के लिए तो ये पावरफुल स्मार्टफोन रहने वाला है, मतलब कि गेमर्स खुश हो जाओ भाई, काफी पावरफुल स्मार्टफोन रहने वाला है। उसके बाद में गाइस इसके और स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो और भी गाइस यहाँ पे आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, थर्टी थ्री वोल्ट का फास्ट चार्जर, नाइंटी हर्ट्ज की refresh rate, sorry one twenty hertz की रिफ्रेश रेट और भी काफी सारी तगड़ी स्पेसिफिकेशन रहने वाली है। बट गाइस ये वन प्लस नॉर्ड थ्री इस बार लॉन्च होने वाला है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं वन प्लस के पप्पा की, मतलब कि ओप्पो की। तो गाइस यहाँ पे ओप्पो का भी एक स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है, वो है Oppo A seventy seven S. Guys ये भी कुछ एक अलग सा एक डिफरेंस सा स्मार्टफोन रहने वाला है। इसकी ज्यादा स्पेसिफिकेशन हमें नहीं पता है, बट गाइस ओप्पो की तरफ से भी Oppo A seventy seven S आने वाला है। ऑब्वियसली गाइस इसके जो कैमराज है वो फिफ्टी फिफ्टी मेगापिक्सल के दो कैमराज रहने वाले हैं। और गाइस इसका जो प्रोसेसर है वो शायद यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन की तरफ से यहाँ पे सेवन सेवेंटी एट या सिक्स नाइंटी फाइव वाला प्रोसेसर देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ स्मार्टफोन है वो भी अपन को october के मिड के अंदर देखने के लिए मिल सकता है। ओप्पो की तरफ से ये स्मार्टफोन आने वाला है। तो गाइस उसके बाद में यहाँ पे आपको इससे मिलती जुलती कंपनी का एक और स्मार्टफोन देखने मिलेगा, वो मिलेगा आपको पोको की तरफ से पोको एम फाइव। गाइस इसकी स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे आपको कुछ इस तरह है। गाइस इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले रहने वाली है वो सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले रहने वाली है। और उसके बाद में गाइस मीडियाटेक की तरफ से यहाँ पे आपको Helio G ninety five processor रहने वाला है। और गाइस कैमरा की बात करूँ तो गाइस यहाँ पे आपको जो मेन कैमरा रहने वाला है वो रहने वाला है गाइस सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का, उसके बाद में एट मेगापिक्सल का और टू मेगापिक्सल का, शायद इस तरीके से कुछ रहने वाला है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जो इसके कुछ कैमराज है वो कुछ इस तरीके से रहने वाले हैं। और गाइस उसके बाद में बारी आती है वीवो की। तो गाइस वीवो की तरफ से भी आपको एक स्मार्टफोन देखने मिल जाएगा, Vivo V twenty five series का एक स्मार्टफोन बचा हुआ है गाइस, वो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा Vivo V twenty five E. Guys ये स्मार्टफोन आपको एक काफी यूनिक और अलग डिजाइन के साथ में आएगा, मतलब बॉक्सी डिजाइन के साथ में आएगा और एक काफी अलग और एक मिड बजट रेंज वाला स्मार्टफोन रहने वाला है। तो गाइस इसकी स्पेसिफिकेशन कुछ इस प्रकार रहने वाली है, वो है गाइस यार बेसिकली ये एक फोर जी स्मार्टफोन रहने वाला है। उसके बाद में इसकी डिस्प्ले यहाँ पे आपको six point four four inches की full H D plus AMOLED display रहने वाली है, नाइंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट रहने वाली है। और इसका जो प्रोसेसर है उस वो कौन सा प्रोसेसर अभी मुझे नहीं पता है, बट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इसके अंदर कुछ ऐसा प्रोसेसर और ऐसे इसके स्पेसिफिकेशंस रहने वाली है। तो गाइस ये वीवो की तरफ से भी एक स्मार्टफोन आने वाला है जो कुछ इस प्रकार आपके सामने ये है जो रहने वाला है। फाइनली गाइस अब बारी आती है Xiaomi की। तो गाइस यहाँ पे आपको Xiaomi की तरफ से भी दो स्मार्टफोन देखने मिल सकते हैं, मतलब कि पहले वो ग्लोबल मार्केट में लॉन्च होगी, उसके बाद में इंडिया के अंदर भी आपको देखने मिल जाएगी। तो गाइस वो है Xiaomi twelve T and Xiaomi twelve T Pro।
गाइस इसकी जो स्पेसिफिकेशंस है आप सारी स्पेसिफिकेशन स्क्रीन पे देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार की इसकी यहाँ पे आपको स्पेसिफिकेशंस देखने के लिए मिल जाएगी। यहाँ पे आपको गाइस जो डिस्प्ले रहेगी वो भी कर्व देखने को मिल सकती है एक स्मार्टफोन में। तो और जो इसकी स्पेसिफिकेशंस है वो कुछ इस प्रकार रहने वाली है, आप इस डिस्प्ले पे देख सकते हो। और भाई गाइस यार मोटोरोला की तरफ से भी एक नया स्मार्टफोन आने वाला है अक्टूबर में। गाइस मोटोरोला ने कितने सारे स्मार्टफोन छुपा के रख रखे हैं। तो गाइस मोटोरोला भी एक स्टार्टिंग के अंदर ही शायद एक स्मार्टफोन लॉन्च करने वाला है, वो है मोटोरोला एज थर्टी नियो। और गाइस ये एक मिड बजट रेंज वाला स्मार्टफोन रहेगा, मतलब अट्ठारह बीस हजार तक की रेंज वाला रहेगा। तो गाइस इसके अंदर आपको जो स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है सिक्स नाइंटी फाइव वो वाला प्रोसेसर देखने मिलेगा। और यहाँ पे आपको जो इसकी डिस्प्ले क्वालिटी है यहाँ पे full H D plus display और नाइंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट यहाँ पे कुछ ऐसी देखने के लिए मिल जाएगी। जो भी आपकी स्पेसिफिकेशन है वो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और फाइनली गाइस यार आप बात कर रहे हैं लास्ट एंड लीस्ट स्मार्टफोन की। तो गाइस रियलमी की तरफ से भी एक स्मार्टफोन आने वाला है। मतलब कि यार रियलमी कहीं ना कहीं पीछे रह चुका है मोटोरोला से। मतलब यार रियलमी का एक टाइम था जब यहाँ पे धड़ाधड़ स्मार्टफोन आते थे, बट अब स्मार्टफोन लॉन्च करना काफी ज्यादा कम हो गया है। बट यहाँ पे आपको रियलमी के लिए एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन आने वाला है, Realme G T Neo four. और गाइस ये स्मार्टफोन कुछ फ्लैगशिप लेवल का स्मार्टफोन रहने वाला है, मतलब कि अपर फोर्टी थाउजेंड या फिफ्टी थाउजेंड का स्मार्टफोन रहने वाला है। तो इसकी स्पेसिफिकेशंस है वो कुछ इस प्रकार होने वाली है, आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे कुछ इसकी स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे इस प्रकार रहने वाली है। तो गाइस ऑल ओवर हमने इस वीडियो में सारे ही स्मार्टफोन की बात कर ली है। कुछ स्मार्टफोन रह गए हों ओप्पो के या इन्फिनिक्स वगैरह के जो अंडर टेन थाउजेंड या टेन थाउजेंड के अराउंड आने वाले हैं, तो वो शायद कुछ स्मार्टफोन रह गए हैं, बट हमने ऑलमोस्ट सारे स्मार्टफोन्स के बारे में बात कर ली है। आपको इन स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन पसंद आया हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हम मिलेंगे आपको नए वीडियो में, जब तक टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।